नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय, मैं आरपी सिंह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे विशेष कार्यक्रम धम्मदीप के विशेष एपिसोड में। जैसा कि आपको विदित है कि अब तक हमारे दर्शक जो हमारे साथ बने हुए हैं उनका हम साधुवाद करते हुए और जो नए दर्शक आज जुड़ रहे हैं उनका हम स्वागत करते हैं। और इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे प्रतीत्य समुत्पाद के पंचम कड़ी षडायतन के बारे में। एक बार फिर हम हार्दिक स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप देश विदेश के अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ साथ अनेक मंचों पर बुद्धिज्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। नमो बुद्धाय भंते जी।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
भंते जी, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका बहुत बहुत साधुवाद करता हूं कि आप समय निकालकर हमारे दर्शकों की जिज्ञासाओं को शांत करते हैं। न केवल चैनल पे शांत करते हैं बल्कि आप अलग से भी उनसे जो उनके जो पर्सनल प्रश्न होते हैं उनके भी जवाब देते हैं। आज का प्रश्न भी बहुत ही सामान्य है लेकिन वो ज्ञानवर्धक भी है। हमारे एक दर्शक जानना चाहते हैं कि वह, क्योंकि वह काठमांडू के पास एक छोटे से गांव में रहते हैं, तो उनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अब वह पहली बात तो यह है कि समय निकालकर अपना धीरे-धीरे वो तथागत के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। अब उन्होंने अपना मन बना रहे हैं कि वह थोड़ा उनकी जगहों पर जाए। तो उनका प्रश्न है कि वह लुम्बिनी पहले जाएं या सारनाथ जाएं, क्योंकि ये दोनों ही जगहें जो हैं वो तथागत से जुड़ी हुई हैं। वैसे उनका कहना यह है कि वो बुद्ध से जुड़े हुए या तथागत से जुड़े हुए हर तीर्थ स्थान पर जाएंगे, लेकिन शुरुआत कहाँ से करें? भंते जी कृपया बताएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी, आप सदैव ही अपने दर्शकों के प्रश्न उठाते रहते हैं और जो दर्शक पूछना चाह रहे हैं मैं उनका भी धन्यवाद करना चाहता हूं कि ऐसे सवाल वे पूछ रहे हैं इस धम्मदीप कार्यक्रम में, और बहुत ही महत्वपूर्ण है आज के समय के इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में, तनाव के इस वातावरण में, अलग अलग प्रकार की समस्याओं के दौर में। और इसलिए आपने जो सवाल पूछा है कि आप काठमांडू के पास के गांव के रहने वाले हैं और आप बहुत दिनों से तथागत गौतम बुद्ध के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन आप सबसे पहले ज्ञान के लिए आप लुम्बिनी या सारनाथ दो में से सबसे पहले किस स्थान पे जाना चाहते हैं, ये जाना चाहिए, ऐसे सवाल आपने पूछा है। लेकिन आपकी ये चाहत भी है कि आप सभी तथागत गौतम बुद्ध से जुड़े हुए स्थानों पर आप जाना चाहते हैं ज्ञानवर्धन के लिए। तो मैं आपका धन्यवाद अदा करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि तथागत गौतम बुद्ध जो कि आप जानते ही हैं, आप अध्ययन भी कर रहे हैं तो आपने देखा भी होगा, पढ़ा भी होगा और सुना भी होगा कि तथागत गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो लुम्बिनी में हुआ और लुम्बिनी एक तथागत गौतम बुद्ध के जन्म से जुड़ी हुई घटना के साथ यह एक बड़ा प्रमुख स्थान है और इसलिए हमें सबसे पहले विश सबसे पहले हमें लुम्बिनी जाना चाहिए और लुम्बिनी में हमें दर्शन देना चाहिए ताकि वहाँ पर जाकर हम उन्हें स्मरण कर सके, याद कर सके। तो आप देखेंगे अभी भी वहाँ पर एक विहार बना हुआ है, वहाँ पे अशोक के द्वारा बनाया गया स्तंभ है और तथागत गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई कई स्मरण वहाँ पर हमें देखने के लिए मिलते रहते हैं। और जब आप जाएंगे तो हमें एक अच्छी अनुभूति होती है, हमें ये फील होता रहता है कि सिद्धार्थ गौतम यहाँ पर जन्मे थे और यहीं से वह उनका जीवन शुरू हुआ था। इसलिए सबसे पहले सारनाथ, फिर सबसे पहले लुम्बिनी, फिर सारनाथ और सारनाथ के बाद आप देख सकते हैं कि बोध गया और बोध गया के साथ के बाद कुशीनगर और तमाम जितने भी तथागत गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े हुए जितने भी स्थान हैं वो सभी स्थानों पर हम लोग अपने दर्शन कर सकते हैं या वहाँ पर जा सकते हैं। तो देखा जाए तो सभी आप अलग-अलग तरह के जो भी देखेंगे तथागत गौतम बुद्ध से जुड़े हुए स्थान जो कि आज पूरी दुनिया में बड़े प्रसिद्ध हैं और दुनिया भर के लोग आ रहे हैं। तो आपने सबसे पहले ये प्रारंभ करना चाहिए लुम्बिनी से और इस तरह से तमाम जो भी उनसे जुड़े हुए प्रमुख स्थान हैं वहाँ पर ज़रूर जाइए। वहाँ पर जाकर हम लोग ध्यान साधना का अभ्यास कर सकते हैं, उस दृश्य को देख सकते हैं जहाँ पर खुद तथागत गौतम बुद्ध ने जिया है, वो भाव पैदा कर सकते हैं। तो इसलिए जितने भी दर्शक इसके माध्यम से सुन रहे हैं, प्रश्न तो एक व्यक्ति ने किया है, लेकिन मैं सभी दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि हमें तथागत गौतम बुद्ध के सभी स्थानों पर जो जुड़े हुए उनके स्थान हैं वो सभी जगह हमने जाना चाहिए, क्योंकि उनके खुद के चरण वहाँ पर पड़े हैं और साथ-साथ में उन्होंने वहाँ पर अपनी शिक्षा भी दी है। तो उन शिक्षाओं का लाभ हमें ज़रूर लेना चाहिए ताकि हम अपने आप को एक ऐसा मान सकते हैं कि मुझे एक अवसर मिला था वहाँ पर जाने का। क्योंकि आप देखते हैं कि मनुष्य जीवन भर धन कमाते रहता है, व्यस्तता के कारण वो कहीं जा नहीं पाता, लेकिन अपने प्रमुख स्थानों पर ज़रूर जाना चाहिए, वहाँ पर भेंट देनी चाहिए। यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारे अंदर भी, भी वो भाव पैदा होता है जो तथागत गौतम बुद्ध के उस काल में उनके जीवन से संबंधित जो कुछ भी घटना घटित हुई थी, तो वह एक हमें वो उस भाव को लेने का एक अवसर उस समय मिलता है। तो हम लोगों ने ज़रूर ऐसे स्थानों पर जाना चाहिए। चूँकि वर्तमान में आप देखेंगे तो लुम्बिनी वह काठमांडू में, काठमांडू उसकी राजधानी लुम्बिनी जो आप देखेंगे नेपाल की, और उसी जगह में आप देखते हैं तो आप भारत और जो नेपाल है उसके बाउंड्री पर ये है। और आपने देखा हो कि कपिल वस्तु जो कि बहुत प्रमुख स्थान रहा है जहाँ पर शुद्धोधन राजा रहा करते थे। आप देख सकते हैं कि महामाया उनकी माँ वो भी वहीं की रानी थी। और बाद में कालांतर में आप देखते हैं कि वहाँ पर काफ़ी कुछ जीवन कपिलवस्तु में तथागत गौतम बुद्ध का भी व्यतीत होता है। तो ये सभी प्रमुख स्थान जो कि आप देख सकते हैं इस तथागत गौतम बुद्ध से जुड़ी हुई घटनाओं के बारे में, जो हमें अभी भी वो ऊर्जा, वो अभिशक्ति वह हमें चीख चीख कर बता रही है कि यही वो स्थान है जहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध अलग अलग जगह जा कर के यहाँ पर अलग अलग घटनाएं जो अलग अलग स्थानों में हुई है तो वह प्रमुख स्थान है। आप श्रावस्ती भी जा सकते हैं, क्योंकि आप देखेंगे श्रावस्ती एक ऐसा स्थान है जहाँ पर अनाथ पिंडक और जेत कुमार के द्वारा बनाया गया एक बहुत ही सुंदर विहार तथागत गौतम बुद्ध के समय तथागत और संघ को दान दिया गया था, जहाँ पे तथागत गौतम बुद्ध ने अपने जीवन के 25 वर्ष उन्होंने वहाँ पर ये वर्षावास किया था। इसलिए ये सभी प्रमुख स्थान हैं और सभी जगह हम लोगों ने जाकर वहाँ ज्ञान अर्जन करना, उसे देखना, उसकी भावना जो छिपी हुई है उसको समझने की कोशिश करना, यह अत्यंत ज़रूरी है आज के इस समय में। और सुख शांति के लिए हम लोग ये प्रयास करते रहते हैं। दर्शन करना यह एक बड़ा महत्वपूर्ण काम माना जाता है। अच्छे स्थानों की यात्रा करना यह भी शुभ माना जाता है, तो वह हम ज़रूर उस चीज़ों को करने की कोशिश करें। तो मैं प्रश्न पूछने पर आपकी जो जिज्ञासा थी, जो आप जानना चाहते हैं कि शुरू कहाँ से करना चाहिए, तो मैं सलाह यही देना चाहूँगा कि आप ज़रूर लुम्बिनी से शुरू करें और उसके बाद अलग अलग स्थानों पर भी आप अपने दर्शन दे सकते हैं और तथागत गौतम बुद्ध के जुड़ी हुई सभी चीज़ों को आप खुद भी वहाँ पे अनुभव कर सकते हैं। तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आप ऐसे ही प्रश्न पूछते रहिए और जानते रहिए तथागत गौतम बुद्ध के जीवन से, उनके ज्ञान से और उनकी शिक्षाओं से संबंधित चीज़ों को, जिससे आपका भी ज्ञान वर्धन होगा। तो पुनः एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बनते जी। अब समय की सीमा को देखते हुए हम अपने मूल विषय पर आ रहे हैं। दर्शकों, आज का मूल विषय है प्रतीत्य समुत्पाद की पंचम कड़ी षडायतन के बारे में, कृपया विस्तार से बताएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी। आपके दर्शकों को हम लोग अब विस्तार से बताएंगे प्रतीत्य समुत्पाद की वह कड़ी जो एक बड़ी महत्वपूर्ण है, मनुष्य से संबंधित है, जिसे हम षडायतन कहते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि तथागत गौतम बुद्ध सभी चीज़ों का बड़ी सूक्ष्मता से, गहराई से उन्होंने जान करके उसे लोगों के सामने बताने की कोशिश की। वे उपासक उपासिकाएँ, बौद्ध भिक्खु भिक्खुनियाँ जो सदैव से ही इस बातों को जाने और उन्होंने इसे आत्मसात किया और उसे पूरी तरह से लोगों को भी बताने का प्रयास करते रहे हैं। तो आप देख पाएंगे कि ये जो कुछ भी भावनाएं हैं जो मनुष्य के साथ जुड़ी हुई है, और आप वर्तमान में भी देख रहे हैं कि मनुष्य किस तरह का एक अपना जीवन जी रहा है। तो आप देखते हैं कि षडायतन जो है वह नाम रूप पच्चया षडायतन, यानी नाम रूप के उत्पन्न होने से षडायतन उत्पन्न होता है। और यह स्वाभाविक तौर पर देखा जाए तो ये छह इंद्रियों के बारे में बताता है। छह आयतन, षडायतन, इसमें छह इंद्रियां होती है। जैसे आप देख सकते हैं कि मन है और आपकी स्रोत है, मतलब आप देख सकते हैं कि कान जिसे कहा जाता है, आँख जिसे कहा जाता है, नाक जिसे कहा जाता है, जीवा जिसे कहा जाता है और त्वचा जिसे कहा जाता है। ये हमारे शरीर में यह इंद्रियां पाई जाती हैं जो अलग अलग विषय का काम करती हैं। आप देख सकते हैं कि आँखों का काम देखना होता है, कान का काम सुनना होता है, जीवा का काम रस लेना होता है, नाक का काम गंध होता है और त्वचा का काम स्पर्श करना होता है। तो इस तरह से हमारा जो जीवन है उसमें आपने देखा कि मनुष्य के जीवन काल में खास करके यह अलग अलग प्रकार की इंद्रियां जो हमें देखने के लिए मिलती है, वही हमें स्वाभाविक तौर पर आपने देखा हो कि वह परिचय कराती रहती है, वह ज्ञान कराती रहती है अलग अलग विषय के बारे में। तो जीवन में जो हमें आंतरिक रूप से और बाह्य रूप से जो चीज़ें जानने के लिए मिलती है, तो बाह्य रूप से आप देख सकते हैं कि हमारी इंद्रियां उस पर काम करती है और आंतरिक रूप से आपने देखा होगा हमारा मन काम करते रहता है। तो जो हमारा जीवन है उस जीवन में आपने देखा होगा कि आँख का काम चाहे वो गलत हो या सही हो, उसका काम है देखना।
लेना ये हमारा किन चीज़ों को वो हमारा विषय है, लेकिन देखने का काम आप देख सकते हैं कि अच्छी चीज़ें और बुरी चीज़ें जो हमें प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देती है तो वह हम देखने का काम करते हैं। अर्थात मनुष्य जीते समय में उसकी जो अपनी इंद्रियां हैं वो काम करती है, लेकिन जैसे आपने देखा हो कि मृत अवस्था हो जाती है तो इंद्रियां काम करना बंद कर देता है। ये स्वाभाविक और बहुत ही समझने के लिए सरल बातें हैं। लेकिन जो इंद्रियां हमें मिली हुई है उन इंद्रियों के सहारे हमें ठीक तरह से अपने काम पर ध्यान देना। तो आपने देखा होगा कहा जाता है कि इंद्रिय संयम जब मनुष्य को होता है, जो मन से संयम होता है, तो जब संयम होगा तो आप अपने जो कुछ भी अपने कार्य करेंगे वो ठीक तरह से संभव हो सकते हैं। इसलिए आँख देखने का काम करती है, कान सुनने का काम करता है, नाक गंध लेने का काम करती है, जीवा रस लेने का काम करती है, और जो हमारी त्वचा है यह स्पर्श लेने का काम करती है, यानी साक्षात आपका खुद का अनुभव प्राप्त करके देती है। जब आप देखेंगे तो आप देखने से पता चल सकता है कि वह अपने जीवन काल में यह किस तरह से स्वाभाविक तरह से हमें बना हुआ अस्तित्व में देखने के लिए मिलता है। और जैसे जैसे मनुष्य वह अपने जीवन को वह जीते रहता है तो वैसे वैसे चीज़ें दिखने के लिए मिलती है। इसलिए तो तथागत गौतम बुद्ध हमें यह बताने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा इंद्रिय संवर है, चूँकि इंद्रिय आपने देखा कि वह काम करती है और उसे जो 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 भी चीज़ें अच्छी लगती है तो वह वो विषय बन जाता है और उसके साथ वह जुड़ जाती है। लेकिन तथागत गौतम बुद्ध जिस बारे में बताने की कोशिश करते हैं वह इंद्रियों को कैसे हम लोग वश में कर सकते हैं, इंद्रियों को कैसे हम संयमित बना सकते हैं, इंद्रियों को कैसे हम अपने स्वभाव से उसे जान सकते हैं। तो यह तथागत गौतम बुद्ध सदैव ही बौद्ध भिक्खु भिक्खुनियों को, उपासक उपासिकाओं को यह बताने की कोशिश करते हैं कि हम जो काम करते हैं या जो हम कार्य करते हैं तो उसमें दो चीज़ें देखने के लिए मिलती है, एक तो कुशल कार्य और अकुशल कार्य। तो वह जो इंद्रियों के कार्य है वह अलग-अलग तरह के होते हैं। तो यह आप देखेंगे तो आप देखते हैं कि जो कान है वो सुनने का काम करता है, आँख देखने का काम करती है, नाक वह गंध लेने का काम करती है, जीवा रस लेने का काम करती है, और स्पर्श जो है वो अनुभव प्राप्त करते रहता है, उसे समझ में आता है। तो इसलिए जिन कारणों से आपने देखा कि सुख तो मनुष्य को लगता है कि यह सुख है, लेकिन जब मनुष्य जन्म में आता है तो जन्म के साथ तो ये इंद्रियां मिल जाती हैं, और जब जन्म के साथ ये इंद्रियां मिलती है तो स्वाभाविक तौर पे वो काम भी करती है। और जब वो काम करती है तो आपने देखा कि जैसे अच्छे से देखा और देखने में कुछ या कुछ भी दिक्कत आ जाती है तो आपने देखा कि अधिकतर जो है वो सुंदर चीज़ों से आकर्षण बढ़ जाता है। आँख का विषय देखना, देखा, वो देखने से भाव पैदा हो गया, अच्छी है तो तुरंत ही वह रिएक्ट करना शुरू करता है, क्योंकि उसका विषय ही है देखना। तो देखने के कारण वह चीज़ें प्राप्त होती हैं और इसलिए तथागत गौतम बुद्ध ने सदैव ही इस बातों को बताने की कोशिश की कि यहाँ पे संयम से हम उन चीज़ों को रोक सकते हैं, उसे दूर किया जा सकता है। तो कुशल करने के लिए वो ज़्यादातर प्रेरित करते रहते कि देखना है तो अच्छा देखो, बुरा देखने की आवश्यकता नहीं है। और जब अच्छा देखेंगे तो आपको समझ में आया कि इसका जो परिणाम है वो कुशल होता है, और जब आप देखेंगे बुरा तो उसका परिणाम भी आपने देखा होगा कि बुरा होता है। आपने देखा होगा कि देखने से इंसान के अंदर में वो भाव पैदा होते हैं, वो अंदर से वो चीज़ें बनते बनना शुरू हो जाता है। इसलिए हम जो कुछ भी देखते हैं उसको देखने में समझें कि हमें सही और वास्तविक चीज़ों को देखना और उसमें किसी भी प्रकार की कोई आसक्ति ना रह जाए। कई बार आपने देखा होगा देखने से कई बार आसक्ति निर्माण हो जाती है, वो चीज़ अच्छी है मैं प्राप्त करूँगा, वो चीज़ अच्छी नहीं है तो उस पर ध्यान नहीं दूंगा। तो अच्छी और बुरी, कुशल और अकुशल जो प्रवृत्तियाँ मनुष्य के जीवन काल में आती है तो वह आती है कि हम जो महसूस करते हैं, जो हम देखते हैं, उससे आकर्षण पैदा होता है। तो उस आकर्षण को समझे कि मेरी इंद्रियाँ किस ओर जा रही है, मेरी इंद्रियाँ का भाव कैसे बनते जा रहा है, मेरी इंद्रियाँ क्या क्या देख पा रही है। तो देखने से वह हमारे मन मस्तिष्क पे उसका प्रतिबिंब बनता है और वह कहीं ना कहीं गलत दिशा में भी ले जा सकता है, लेकिन सही दिशा में भी ले जा सकता है। जैसे आपने देखा होगा तथागत गौतम बुद्ध इस संसार को सब एक जैसा ही देखने की कोशिश करते थे। उनको लगता था कि सभी संसार में रहने वाले जो जीव हैं वो एक जैसे हैं, इसलिए उन्होंने सुख की जो कल्पना है वो सभी लोगों के लिए की, चाहे वह किसान हो, मजदूर हो, व्यापारी हो, चाहे नौकरी पेशे वाला व्यक्ति हो या अपराधी प्रवृत्ति का जीवन, गलत प्रवृत्ति रखने वाले व्यक्तियों के प्रति भी उसका भाव बना रहता था। लेकिन जब उन्होंने कहा कि आप जो देखते हो, आपने देखा रूप, जो रूप आप देखते हो आपकी इंद्रियों ने ही रूप देखा है, तो जब आप आपकी आँख जो है वो रूप को देखती है, लेकिन क्या यह रूप जो आप देख रहे हैं यह क्या जैसे का वैसा बनकर रहने वाला है? तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा बिल्कुल भी बनकर रहने वाला नहीं है, वह परिवर्तित हो जाता है। इसलिए कई बार आपने देखा होगा कि उन्होंने कई अपने उपासक उपासिकाओं को समझाए। जैसे आपने आम्रपाली का उदाहरण देखा होगा कि आम्रपाली बहुत सुंदर थी और उसकी सुंदरता पर बहुत सारे लोग आकर्षित हुआ करते थे। तो तथागत गौतम बुद्ध ने एक बार भोजन के लिए आमंत्रित करती है, आम्रपाली तथागत गौतम बुद्ध और संघ को। और जब संघ उनके घर जाकर भोजन दान स्वीकार करता है और तथागत गौतम बुद्ध उन्हें देशना देते हैं कि हाँ, यह आप जान रहे हो कि अभी तो तरुण है, अभी तो युवा है, यह तो आपके पास में आकर्षण है, लेकिन जैसे जैसे उम्र ढलते चले जाएगी तो आपका आकर्षण भी समाप्त होते चले जाएगा, क्योंकि तब आप जैसे का वैसा दिखने वाले नहीं हैं। आपकी त्वचा झुर्रियाँ आ जाएगी, वह जैसी पहले दिखाई देती थी वैसी देखने की संभावना नहीं है। आपके काले बाल सफ़ेद हो जाएंगे और आपकी सभी इंद्रियां शिथिल भी हो जाएगी। तो जैसे का वैसा बनकर रहने की कोई संभावना नहीं है। तो इसमें आकर्षण पैदा करना, जैसा है वैसा तो देखना, लेकिन उसके और भी मनुष्य जो है उसके अंदर में अंदर का आकर्षण जो बन जाता है। तो उन्होंने कहा नहीं, आप लोगों को यह ध्यान रखना चाहिए कि यह जो हम सुख प्राप्त करने के लिए जिन बातों की तरफ ध्यान देते हैं वह कोई स्थायी नहीं है, क्योंकि वह बदल जाने वाला है। इसलिए मनुष्य को अपने इंद्रियों पर संयम रखना अत्यंत ज़रूरी है। जो हम सुनते हैं तो सुनने में भी आपने देखा होगा कि अच्छी चीज़ों को सुने, लेकिन आप देखते होंगे कि कई बार चुगलियाँ की जाती है, द्वेष की बात कही जाती है, बुराइयाँ की जाती है, लोगों को भरा बुरा कहा जाता है, तो सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, हाँ ये चीज़ है। लेकिन इंद्रियाँ जो हमें मिली हुई है, जो हमारा इंद्रियों का अस्तित्व है, तो हम सुने भी तो अच्छी चीज़ सुने, बुरी बातों का त्याग करें। तो जब हम अपने कान से अच्छी चीज़ों को सुनेंगे तो हमारे मन मस्तिष्क पे भी उसका एक बड़ा गहरा प्रभाव होगा। बुरी बातों को न सुनना, सुनना अच्छी चीज़ों को जो हमें आत्मसात करने योग्य हैं। और जितना ज़्यादा हम इसे सुनते रहेंगे अच्छी बातों का तो उतना अच्छा श्रवण होगा, और जितना अच्छा श्रवण होगा, जिसे आजकल के भाषा में कहा जाता है कि जैसा आप इनपुट करोगे तो वह इनपुट जैसा होगा वैसा आउटपुट होगा। तो हमें इनपुट जो करना चाहिए, जिसे हमें लिसनिंग कहा जाता है, वह सुनने की जो क्षमता मनुष्य के पास दी गई है, तो उसके माध्यम से हम जो कुछ भी सुने तो ठीक तरह से, अच्छी तरह से सुनने की कोशिश करें। यहाँ पे भी गलत बातों को सुने नहीं, संयम बरते, उसमें बह नहीं जाना, क्योंकि जब बह जाता है इंसान तो अपना आपा और संयम खो देता है। यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, जो बहुत ज़रूरी है। वैसा ही आपने देखा कि हमारी गंध जो हमें महसूस कराते रहती है, हम जीवित हैं, ये इसका एहसास है। आपने देखा होगा कि यदि किसी की सांस बंद हो जाए तो मनुष्य रुक जाता है, वह गति यहीं पर रुक जाती है। वैसा ही जब आप देखेंगे कि मैं गंध ले रहा हूँ, नाक से हम देखते हैं कि ये चीज़ें चलते रहती है, गंध उसी से प्राप्त होते रहता है। और हम अलग अलग तरह का जो देखा होगा इस संसार में, तो कहते हैं कि अच्छी चीज़ों को ग्रहण करना यह अत्यंत ज़रूरी है। वैसा ही आप देखते हैं जीवा एक रस लेने का काम करती है, मतलब स्वाद चखने का काम करती है। आपको तुरंत पता हो जाएगा कि ये कौन सी चीज़ है। तो वह कहते हैं कि हमें रस मिला हुआ है चखने का, लेकिन हमने अच्छी चीज़ों को चखे, उसका स्वाद ग्रहण करें, चूँकि ये इंद्रियाँ हमें बताती है। इसलिए आपने देखा कि कड़वी चीज़ों को जब हम लोग लेते हैं तो वह जीवा बताती है कड़वी है, कोई मीठी है तो बताती है मीठी है। तो वह उसका अपना विषय है और ये विषय के अनुरूप ही हमारी इंद्रियाँ काम करते रहती है, विषय के बाहर वह बिल्कुल भी काम नहीं करती है। तो हमें उसका सही उपयोग करना अत्यंत ज़रूरी है। तो कई बार आपने देखा हो कि अच्छी चीज़ें लग गई तो सिर खाते रहो, उसका स्वाद चखते रहो, तो क्या होगा, उसका जो आउटपुट है वो भी खराब ही होगा। जितनी ज़रूरत है उतनी ज़रूरत के आधार पे हमें उस संतुलित रूप से हमें भोजन ग्रहण करना चाहिए। कई बार आपने देखा हो कि संतुलन की मात्रा नहीं बल्कि असंतुलन की मात्रा लेने के कारण कई बार समस्या बन जाती है, लेकिन ये रस लेने का काम करती है। तो अच्छी चीज़ों का रस प्रदान करें, स्वाद ले, जो बहुत ही ज़रूरी है। आपने देखा कि हमारी काया जो स्पर्श का काम करती है, जो भी हमें अनुभव होता है, जो आ, सभी बाहरी विषय से वह स्वाभाविक तौर पर लेने का काम करते रहती है। तो इसीलिए इंद्रियां पर आपने देखा होगा मन नाम की एक इंद्री जो बहुत प्रमुख है, वह कंट्रोल करने का काम करती है, नियंत्रित करने का काम करती है। और वह सभी चीज़ों का जो विषय है अलग अलग जो मनुष्य के इस शरीर और मन को लेकर बनाए गए हैं। तो शरीर में आपने देखा कि पांच इंद्रियां और मन को मिलाकर छः इंद्रियां, इसलिए आप देखते हैं इसको छः आयतन, षडायतन मतलब छः आयतन। वे कौन से आयतन? जो इंद्रियों के माध्यम से जो विषय दिए गए हैं, अलग अलग जो विषय हैं, क्योंकि सभी इंद्रियों का विषय एक नहीं है। आप देखेंगे अलग अलग प्रकार के विषय हैं और वह आप देख सकते हैं कि इंद्रिय आयतन में आप देख सकते हैं कि स्रोत आयतन, घान आयतन, चक्षु आयतन और जीवा आयतन और काया आयतन यानी त्वचा आयतन। आप देख सकते हैं यह छः और मन मिलाकर के ऐसे छः यानी मन आयतन, ऐसे मिलाकर छः और छः इंद्रियों के छः विषय और छः विषय के आधार पे आप देखेंगे छः प्रकार का भाव पैदा हो जाता है। तो आप कुल मिलाकर आप देख सकते हैं कि अठारह जो आ, हमें विषय देखने के लिए मिलते हैं। तो छः इंद्रियों के छः अलग अलग विषय और उसके आधार पर जो भी विषय बनता है जिसके साथ हम लोग जुड़ जाते हैं तो वह एक अपनी इंद्रियाँ अपना अपना काम करती है। इसलिए बुद्ध ने हमेशा ही इस बात पर जोर देते हुए बताने की कोशिश की है कि जो इंद्रियाँ हैं उस पर संयम रखना अत्यंत ज़रूरी है और वही हमारी चेतना को बनाने का काम करती है, क्योंकि आँख ही है, कान ही है, नाक ही है, जीवा ही है और त्वचा ही है जो आप लोगों की अलग अलग तरह की चीज़ों को बना बता कर देता है। इसलिए इंद्रियां अपनी पूरी तरह से जागरूक बनी रहें, मन एकाग्र बना रहे और जब ये छह आयतन ठीक तरह से काम करना शुरू करते हैं तो आपने देखा हो कि हम पूरी तरह से होने वाले हलचलों पर पूरी तरह से ध्यान रखते हैं और इसलिए हमारी इंद्रियां किस किस तरह से काम करती है। जो भी मनुष्य बच्चे के रूप में जन्म लेता है उनके पास में ये इंद्रियां होना स्वाभाविक है, ये प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसे हम नेचुरल प्रोसेस कहते हैं कि यह ऑटोमेटिकली वहाँ मिल जाती है। जो भी शिशु जन्म के साथ आते हैं, आपने उनमें ये चीज़ें स्वाभाविक तौर पे देखी होगी कि इंद्रियां उनके पास पाई जाती हैं। धीरे धीरे वह इंद्रियां आपने देखा हो कि काम करना शुरू करते हैं। आंखें न जाने कितनी सारी चीज़ों को देखती है, कान न जाने कितनी सारी चीज़ों को सुनता है, हमारी जीवा न जाने कितना सारा रस लेती है और अपने सब चीज़ों को वह बनाए रखने पर कोशिश कराते रहते हैं। इसलिए छह आयतन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है इस प्रतीत्य समुत्पाद में, जिसका हमने आज विस्तार से इसको देखने की कोशिश की है। आप सब लोगों ने ठीक तरह से सुना है। मैं आपके प्रति ढेर सारी मंगल कामना करता हूँ। आप सुखी हो, दीर्घायु हो, स्वस्थ रहें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत शुभ मंगलम।
भंते जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत बहुत साधुवाद आप टाइम निकाल कर हमारे दर्शकों से उनकी जिज्ञासाओं का और उनके नई नई चीज़ें बता रहे हैं। इसके लिए आपको फिर एक बार बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में इतना ही। अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उससे पहले हम आपको बताते चलें कि आपके मन में भी जो प्रश्न हो, जो जिज्ञासाएं हों, वह इस प्रश्न इस प्रोग्राम के माध्यम से पूछ सकते हैं। आप प्रश्न पूछने के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर अपना प्रश्न भेज सकते हैं या हमारी ईमेल आईडी Subharti Buddha at the rate Gmail dot com पर आप अपना प्रश्न भेज सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप अपनी जिज्ञासाओं को दबाएंगे नहीं और हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन अपनी जिज्ञासा को शांत करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।